Hello, what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see useEffect challenge in our React application. जी हाँ गाइस, तो आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा ऑसम होने वाला है, जहाँ पे ये देखो इंक्रीमेंट मैं कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ Thapa Technical, तो आप देख सकते हो नाम मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है एंड ये इंक्रीमेंट भी हो रहा है। लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं, बेस्ट पार्ट ये है जब मैं इंस्पेक्ट करूँगा तो जो जो नाम मैं लिख रहा हूँ मुझे वो यहाँ पे भी मिलेगा, ठीक है, ये यूज इफेक्ट की मदद से हो रहा है। एंड सिर्फ इतना ही नहीं, दी बेस्ट पार्ट आपने नोटिस किया कि नहीं किया, इन आवर टॉप ये आप देख सकते हो हमारा जो टाइटल है वहाँ पे भी मुझे काउंट टू इंक्रीमेंट होके थ्री मिल रहा है। देख लो कैसा है ना, बहुत ही ज़्यादा औसम है। वापस मैंने कर दी यहाँ पे दस, ये देख लीजिए आप यहाँ पे काउंट की वैल्यू यहाँ पे दस आ रहा है। तो ये जो टाइटल है उसको आप कैसे चेंज कर सकते हो मुझे बताओ। लाइक आप क्या यूज स्टेट में जाके चेंज करोगे, कैसे करोगे? तो ये आज आपका चैलेंज है जहाँ पे आपको टाइटल चेंज करना है अपने यूआरएल का, ठीक है। बेसिकली अपने टैब में जो ये बेसिकली कंप्लीटली आपको काउंट एंड then जितना इंक्रीमेंट होगा उसकी वैल्यू वहाँ पे ऑन the spot change होना चाहिए। सेकेंड थिंग, जब भी यूजर यहाँ पे कुछ भी लिखे यहाँ तो अपडेट होना ही चाहिए, साथ ही साथ कंसोल में भी आपको वो जो नाम है यहाँ पे मिल जाना चाहिए इस तरीके से जो मुझे यहाँ मिल रहा है। तो ये आज आपका चैलेंज है गाइस। सो मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, कोड भी मेरे पास थोड़ा बहुत रेडी है। आ, तो आप देख सकते हो, पहले मैं फोल्डर स्ट्रक्चर दिखा देता हूँ, है ना। मैं जानबूझ के आजकल पहले ही थोड़ा बहुत रेडी बैकअप कर लेता हूँ ताकि मैं आपका समय बचा सकूँ। So we have this useEffect folder, उसके अंदर आप देख सकते हो कि न्यू फोल्डर मैंने क्रिएट की है जिसका नाम है आपका effect challenge dot J S X, ठीक है। तो उसके अंदर ये ऑलरेडी ये सब कुछ मैंने रखा हुआ है, जहाँ पे आप बहुत क्लियरली देख सकते हो। We need to create, basically you will create a React component that dynamically manage state using use state and use effect hook, जिसमें गाइस आप देख सकते हो आपको एक काउंटर क्रिएट करना है that increments when a button clicked, बहुत ईजी है। And input field where is users can type their name, वो भी बहुत ईजी है। And then finally the document title will update to show the current count, ये भी ईजी है। बट अगर आपको तरीका मालूम हो, सही मेथड्स पते हो, आई I mean mean, पता हो, तब ये आपके लिए ईजी है। सो गाइस अभी के अभी आप कीजिए वीडियो को पॉज, इतना source code मैं आपको ऑलरेडी प्रोवाइड कर रहा हूँ, then आप इसी पे ही ट्राई कर सकते हो। So alright guys, I hope आपने एटलीस्ट ट्राई किया होगा। Let's tackle one by one, है ना। तो सबसे पहले तो गाइस मैं जल्दी से एक काम कर लेता हूँ, जहाँ पे मैं दो चीज़ जल्दी से पेस्ट करना चाहूँगा यहाँ पे, that is my set count and then set name, ठीक है। अब ये जो मेरा काउंट वाला बटन है यहाँ पे मैं अब वो स्टेट वेरिएबल काउंट पुट करूंगा। मैंने इतने बार ये काउंट वेरिएबल बता दी है, ये एग्जाम्पल दिखा दिया है, I hope अब आपको आप लाइव में नहीं भूलोगे, अब मुझे तो ऐसा लग रहा है, एंड मैं चाहता भी यही हूँ। एंड यहाँ पे अब आपका जो नेम है वो आप दिखाओगे, ठीक है। ऑलराइट, चलो ये तो मेरा काम हो गया। But set count and set name की मदद से मुझे उनका जो स्टेट वेरिएबल है उसको अपडेट करना पड़ता है। तो उसके लिए हमें यहाँ पे जब भी कोई इस बटन पे करेगा क्लिक, मैं गाइस डायरेक्टली यहीं पर ही अपडेट कर दे रहा हूँ, ठीक है। हम इस तरीके से भी कर सकते हैं, सेट काउंट एंड मैं डायरेक्टली यहाँ पे मेरा जो भी ये काउंट होगा प्लस वन, ठीक है, let's check it out. At least यहाँ पे मैं चलता हूँ, इसको मैं अब हटा दे रहा हूँ। यहाँ पे मैं ऑल राइट, यहाँ पे अभी तक मैंने अपडेट ही नहीं की। तो this is our challenge, copy app पे मैं चलूँगा, एंटर हिट चैलेंज एंड इसको मैं डिलीट कर दूंगा, ठीक है, परफेक्ट। तो आ, ये काम हो गया है, एक काम रह गया है, मुझे इसको यूज़ करना ज़रूरी था, इस तरीके से useEffect ऐड करना ज़रूरी रहता है, तो वो मैंने कर दी है। मैं यहाँ पे चलूँगा तो कुछ मुझे ऐसा दिख रहा है जो कि सही है। अब अगर मैं क्लिक करता हूँ एंड बूम गाइस, सी मेरा ये जो पर्टिकुलर इंक्रीमेंट है ये मेरा काम कर रहा है, चलो अच्छी बात है। Now let's check it out, ये, ये वाला कैसे काम करेगा कि यहाँ पे जो भी मैं लिखूँ यहाँ पे दिखाई दे। If you remember हमने जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म बनाया था उस पर मैंने आपको दिखाया था ये, एंड ये बहुत ईजी है। एंड that is अभी फिलहाल ये जो है ये मेरा फॉर्म कंट्रोल्ड है या अनकंट्रोल्ड है फिलहाल अभी बताओ, बताइए। या राइट, ये फिलहाल अभी आपका अनकंट्रोल्ड है, बट the moment मैं इसमें वैल्यू एट्रीब्यूट ऐड कर दूंगा तो I guess uh, मुझे this could be नहीं, यहाँ पे बस वो वैल्यू तो पुट करना <laughs> पड़ेगा पहले। So here we have this name, तो वो आना चाहिए। या परफेक्ट, सी यही चीज़ है गाइस, बहुत एक component is changing and uncontrolled input to be controlled. कैसा लगा ये, है ना इतना ज़्यादा ऑसम। अब I hope कोई भी इंटरव्यूअर आपसे पूछेगा कंट्रोल्ड वर्सेस अनकंट्रोल्ड क्या, तो ये दिखा दीजिए। The moment आपने वैल्यू एट्रीब्यूट लिखे एंड वो स्टेट वेरिएबल पास कर दी, अब बता भी रहा है कि भाई एक अनकंट्रोल्ड इनपुट को अब आप कंट्रोल्ड में कन्वर्ट करने जा रहे हो ऑब्वियसली, एंड साथ ही साथ बोलेगा कि ऑन चेंज भी यूज़ करो अगर चाहिए तो, ऑब्वियसली हमें वो भी चाहिए ऑन चेंज, ठीक है। अब इनपुट पे ऑन क्लिक नहीं काम करता, ऑन चेंज काम करता है। यहाँ पे भी मैं डायरेक्टली इस तरीके से सेट कर सकता था, पता है आपको, सेट नेम एंड यहाँ पे event dot we have a target dot and then we have a value, and by the way event मुझे यहाँ पे भी पास करना पड़ेगा इस तरीके से कुछ ये। So we have this button, we have this input, ठीक है। एंड अभी तक तो आप ये समझ लो कि ये भी एक चैलेंज था जो आपका useEffect hook, I am not useEffect hook, आपका यूज स्टेट हुक का चैलेंजिंग आप समझ सकते हो, जो कि काम कर रहा है थापा मेरा, ये भी यहाँ पे परफेक्टली काम कर रहा है। ऑलराइट, now अब जब भी कोई नाम लिखे तो कंसोल पे दिखना चाहिए, तो कैसे होगा देखो यहाँ पे आपको ये मन में आ रहा होगा कि डायरेक्टली कंसोल डॉट लॉग ही कर दूँ, बट वो सही नहीं है, ठीक है। तो we have by useEffect, ये आपका कॉल बैक फंक्शन पहला आर्गूमेंट, ये आपका दूसरा आर्गूमेंट एरे डिपेंडेंसी, ठीक है। यहाँ पे आप कर दीजिए console dot log and then वो जो नेम है आप पास कर दीजिए। अब एक चीज़ ध्यान में रखना, the moment आप इतना भी कर देते हो for the very first time कुछ भी आपका यहाँ पे नहीं आएगा, एंड सेकेंड जब आप कुछ भी करो तब भी कुछ नहीं आने वाला। लेकिन एक बार तो ये ज़रूर है कि मेरा वो जस्ट कंसोल डॉट लॉग लिखने से मुझे यहाँ पे कुछ तो भी मिलना चाहिए था, एंड इनिशियल हमारा ये जो इनपुट फील्ड है वो एम्प्टी है, डेट्स वाई मुझे ऐसा मिला। एल्स मैं अगर यहाँ पे लिख देता थापा, बाय डिफॉल्ट एक वैल्यू रख रहा हूँ मैं थापा, एंड मैं अगर इसको रिफ्रेश करता हूँ, बूम गाइस सी, मतलब मेरा वो यूज इफेक्ट चल गया। पहली बार आपका यूज इफेक्ट चलता ही चलता है, लेकिन मुझे वो जब जब यूजर वैल्यू चेंज कर रहा है, आई मीन टाइप कर रहा है, मुझे वो कंसोल दिखाना है, ठीक है। तो वो मैं कैसे करूँगा? ऑब्वियसली अब आपको यहाँ पे एरे डिपेंडेंसी में वो स्टेट वेरिएबल पास करना पड़ेगा, बताना पड़ेगा इस यूज इफेक्ट को फर्स्ट टाइम तो आप चलाते हो, लेकिन अब उसके बाद जब जब इस स्टेट वेरिएबल की वैल्यू चेंज होगी तब तक आप इस यूज इफेक्ट को वापस कॉल कीजिएगा, एंड अगर ये कॉल होता है तो ये कॉल हो जाएगा फिर, ठीक है। इसमें चल रहा हूँ, थापा हटा देता हूँ, ये देखो चला T H A P A technical, ये देखो आप देख सकते हो मैं कुछ भी लिखा हूँ वो मेरा डेटा वहाँ पे आते जा रहा है, ठीक है। तो ये था ना बहुत ही ज़्यादा ऑसम, तो इसको मैं हटा रहा हूँ। अब एक चीज़ रह गया, डेट इज़ मैं इसको अपडेट कैसे करूँ, मेरा डॉक्यूमेंट ये जो टाइटल है उसको मैं अपडेट कैसे करूँ, ठीक है। तो again we need a use effect hook for the same, and क्यों मैं आपको बताता हूँ। देखो ये मेरा एरे डिपेंडेंसी, अब ये जो यूज इफेक्ट है मुझे कब चलाना है, आई I mean mean, ये कब अपडेट होता है, जब मैं इसकी वैल्यू चेंज कर रहा हूँ, ये जो वैल्यू चेंज हो रही है वो यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो रहा है। तो एक आइडिया आ गया आपको, एक आइडिया आ गया कि साइड इफेक्ट मुझे अब यहाँ पे परफॉर्म करना है, जहाँ पे मैं भाई टाइटल, हमारे डॉक्यूमेंट का जो टाइटल है उसको चेंज कर रहा हूँ अब मैं, समझ रहे हो, जबकि इसका लेना देना नहीं किसी भी चीज़ से, ये काउंट पाउंट वो जस्ट किसी और की वैल्यू लेके अपडेट करने की कोशिश कर रहा है। तो किसी तरीके से इस यूज इफेक्ट के अंदर मुझे बस ये पता चल जाए कि आखिरकार ये जो टैब में जो ये टाइटल है उसको हम अपडेट करें तो करें कैसे। अब यहाँ पे कोई रिएक्ट नहीं है, कुछ यूज इफेक्ट नहीं, यहाँ पे प्योर जावास्क्रिप्ट का मेथड एंड फंक्शंस आपको लगने वाला है, एंड वो बहुत ईजी है। And that is you need to write document dot, we have this title property, जहाँ पे अब आपको कर्ली ब्रेसेस एंड बेसिकली सिंपल इस तरीके से, सॉरी आपको बैकटिक लगा दीजिए, ये आपका काउंट एंड यहाँ पे डॉलर एंड बैकटिक में आप यहाँ पे लिख दीजिए, uh, आपका वो काउंट वेरिएबल पास कर दीजिए। एंड I guess इसकी मुझे कोई नीड भी नहीं ऑब्जेक्ट की यहाँ पे, है ना, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट तो हम बाय डिफ़ॉल्ट बेसिकली जावास्क्रिप्ट की दुनिया में ही है। तो बस इतना मैं अगर कर देता हूँ तो एक चीज़ नोटिस करना, अभी फ़िलहाल ये वीट प्लस रिएक्ट है, ठीक है। द मोमेंट मैं रिफ्रेश करूँगा एंड बूम गाइस सी, ये देखिए इतना तो मुझे पता चल गया है कि डॉक्यूमेंट के टाइटल को मैं ऐसे चेंज कर सकता हूँ, बट अब जब जब मैं इसको रिफ्रेश करूँगा इसको कुछ नहीं होगा, वो अभी भी जीरो ही है, बट यहाँ पे तो ये चार हो चुका है। तो अब सिंपल है, मुझे वो जीरो की वैल्यू को भी अपडेट करते रहना, मत इसका मतलब ये कि काउंट की वैल्यू जब जब चेंज होगी इस पर्टिकुलर यूज इफेक्ट को भी मुझे तब तब कॉल करना है ताकि फिर वो इसको कॉल कर दे एंड इसकी वैल्यू अपडेट हो जाए। तो ये एरे डिपेंडेंसी में ये पास करना जरूरी। तो ये एरे डिपेंडेंसी बिलीव में बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है, ये बहुत ही ज़्यादा, समझ रहे हो ना गाइस मैं क्या कह रहा हूँ आपसे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड uh, अब मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड बूम गाइस सी मेरा काम हो गया। Here we have a six, here also we have six, and यहाँ पे आप अगर टेक्निकल कुछ भी लिखूंगा मैं सब्सक्राइब कर दीजिएगा गाइस, है ना। बस मेरा काम हो गया। देखो कितनी ईजीली हमने इसको टैकल कर दी। एंड ये था आज हमारा यूज इफेक्ट हुक का चैलेंज। एंड मैं आशा करता हूँ आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। कल एक और हम क्लीन अप फंक्शन देखेंगे एंड उसके बाद से हमारा पोकेमॉन जो, अ, प्रोजेक्ट है उस पर हम काम शुरू कर देंगे। एंड बहुत ही मज़ा आएगा गाइस, बिलीव में अब आप एक भी दिन मिस नहीं कर सकते, क्योंकि every day will be exciting, every day हम कुछ नया सीखेंगे जो कि हम डे वन से सीख भी रहे, ठीक है। सो गाइस अपना जोश, अपना ये जो एक्साइटमेंट लेवल है ऐसे बनाए रखिए, क्योंकि बहुत ज़रूरी है। एंड साइड बाय साइड आप भी कुछ देखते रहिए, आप भी यूज इफेक्ट का कुछ चैलेंज को परफॉर्म कीजिए, चैट जीपीटी से पूछिए, गूगल में जाइए, स्टैक ओवरफ्लो में देखिए, डिफरेंट डिफरेंट जगह है जहाँ पे आप और प्रैक्टिस कर सकते हो। मैंने तो बता दी, अब आप प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। ऑलराइट गाइस, तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। एंड मिलता हूँ मैं कल के वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.